आज इस वीडियो में हम बात करेंगे BAJAJ FINANCE के Q4 के रिजल्ट्स के पहले अगर आपकी कोई पोजीशन है लॉन्ग शॉर्ट या कुछ भी नहीं है और करने का कुछ विचार है तो क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, मेरा व्यू क्या कहता है वो मैं डिस्कस करने वाला हूँ। डिस्क्लेमर नहीं पड़ा है, डिस्क्लेमर पढ़ लीजिएगा, डिस्क्लेमर पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो भी चीज़ मैं शेयर कर रहा हूँ purely purely it's my view, उससे आपका कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। जो भी आप फाइनल डिसीजन लोगे आपके एडवाइजर से कंसल्ट करके ही लीजिएगा। अब हम बात करते हैं BAJAJ FINANCE के Q4 के रिजल्ट्स के अहेड ऑफ द रिजल्ट्स के पहले के लेवल्स के बारे में। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। ये है BAJAJ FINANCE का डेली चार्ट। डेली चार्ट में एक चीज़ क्लियर दिख रही है, BAJAJ FINANCE की अगर हम बात करें तो काउंटर का मेजर ट्रेंड, मैं मेजर ट्रेंड की बात कर रहा हूँ, वो अभी भी वीक साइड पे है, वीकनेस के साइड पे है, यानी कि सेलिंग इसके अंदर आपको अच्छी खासी होती हुई देखने को मिल रही है। ऊपर के बाजू अगर हम बात करें जो लेवल्स निकल के आ रहे हैं, यहाँ से अगर हम पहले बात करते हैं इन्वेस्टर्स के लिए, पहले हम बात करते हैं फिर हम ट्रेडर्स के लिए बात करेंगे। इन्वेस्टर्स के लिए अगर हम बात करें तो ये जो जोन निकल के आ रहा है BAJAJ FINANCE का, 6000 से लेके 5000, एक हज़ार पॉइंट का रेंज निकल के आ रही है। 6000 से 5000 का जो जोन निकल के आ रहा है एक अच्छा अक्यूमुलेशन जोन है इन्वेस्टर के लिए। फंडामेंटली बात करूँ, ठीक काउंटर है, वैल्यूएशन वाइज थोड़ा सा हमेशा से ये हाई ट्रेड करता रहा है, ऐसा नहीं है कि इसका कुछ नई बात है। वैल्यूएशन वाइज ये हमेशा रिच वैल्यूएशन पे ही ट्रेड करता है। बेस्ट बाय अगर बनेगा, अगर ये पाँच हज़ार, पाँच हज़ार के नीचे मिलेगा तो ये बेस्ट बाय बनेगा, तब तो लपक ही लेना है। लेकिन अगर किसी का व्यू 2 3 4 साल के लिए है BAJAJ FINANCE के अंदर तो व्यू अच्छा है, पॉजिटिव है, यहाँ पर एक अच्छा बाय बन सकता है 6000 से 5000 की रेंज के बीच में। ट्रेडर स्पेसिफिक अगर मैं बात करूँ तो ट्रेडर स्पेसिफिक भी यहाँ पर जो व्यू निकल के आ रहा है BAJAJ FINANCE के अंदर जो व्यू निकल के आ रहा है, जब अगर कल रिजल्ट के बाद ये लेवल अगर पार करता है BAJAJ FINANCE, कौन सा लेवल अगर मैं बात करूँ, ये वाला लेवल अगर BAJAJ FINANCE कल पार करता है रिजल्ट निकलने के बाद, तो एक आपको अच्छा मूव आता हुआ देखने को मिल सकता है। करीब करीब 6200 का लेवल निकल के आ रहा है, यानी यहाँ से करीब 200 पॉइंट ऊपर एक ब्रेकआउट आएगा काउंटर के अंदर। और अगर ये लेवल निकलता है 6200 का लेवल निकलता है तो 6600 तक के लिए BAJAJ FINANCE में जगह निकल जाएगी, यानी 400 पॉइंट की जगह आपको BAJAJ FINANCE में आती हुई देखने को मिल सकती है। तो अगर किसी को ट्रेड लेना है BAJAJ FINANCE के अंदर, बेस्ट ट्रेड रिजल्ट के बाद ही बनेगा। किसी की अगर शॉर्ट पोजीशन है BAJAJ FINANCE में तो उसको डेफिनेटली हेज कर लीजिए शॉर्ट पोजीशन को, क्योंकि अगर looking at the chart pattern एक अच्छा सपोर्ट इन लेवल्स के आसपास 5950 के आसपास निकलता हुआ देखने को मिल रहा है। कल का लो जब तक ब्रेक नहीं होता BAJAJ FINANCE के अंदर फ्रेश शॉर्ट क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। किसी का है तो उसको हेज कर लीजिए, फ्रेश शॉर्ट मंदी नहीं करनी है जब तक एटलीस्ट कल का लो ब्रेक नहीं होता। कल का लो, क्योंकि कल के दिन अगर मैं बात करूँ BAJAJ FINANCE के अंदर एक अच्छा वाला मूव आता हुआ देखने को मिला, नॉर्मल दिन के वॉल्यूम से भी ज़्यादा का मूव था।
तो कल का लो जो 5928 के आसपास निकल के आ रहा है, जब तक ये ब्रेक नहीं होता, जब तक इसके नीचे बजाज फाइनेंस ट्रेड करना शुरू नहीं करता, फ्रेश शॉर्टिंग के लिए सोचना नहीं है। लॉन्ग अगर किसी ने करके रखा है तो स्टॉप लॉस भी वही निकल के आएगा, कल का लो ही स्टॉप लॉस निकल के आएगा। तो जो भी कुछ है वो कल के लो के हिसाब से ही होना चाहिए। तो आपकी जो भी एडजस्टमेंट होनी चाहिए बजाज फाइनेंस के अंदर, अगर समझिए आपका लॉन्ग पोजीशन भी है तो उस तरीके से एडजस्ट कर लीजिए। अगर आपकी लॉन्ग पोजीशन है तो पुट बाय कर लीजिए, कल का लो जो है सिक्स नाइन टू एट के आसपास, तो उसके आसपास के स्ट्राइक का पुट ऑप्शन बाय करके रख सकते हैं, हेज करना है तो। शॉर्ट पोजीशन है तो शॉर्ट पोजीशन तो मेरे ख्याल से अगर है तो आपको strictly strictly at the money एक कॉल ऑप्शन बाय करके रख लेनी चाहिए इसके अंदर। और अगर आपकी लॉन्ग पोजीशन भी है तो आपको at the money put option, at the money या थोड़ा सा नीचे अगर आप जाओगे आउट ऑफ द मनी तो एक पुट ऑप्शन बाय करके रख लेनी चाहिए। क्योंकि रिजल्ट के बाद मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ कि इसके अंदर एक बड़ा मूव पाँच से दस परसेंट का मूव आपको बजाज फाइनेंस में देखने को मिल सकता है। पाँच से दस परसेंट का मूव आपको बजाज फाइनेंस में देखने को मिल सकता है रिजल्ट के बाद। रिजल्ट के बाद यानी कल का कल ही नहीं, क्योंकि कल एक्सपायरी है तो कल एक्सपायरी का एडजस्टमेंट भी होगा, कल मंथली एक्सपायरी है तो शायद कल ये शांत रह जाए काउंटर, ज़्यादा मूव आवे ही ना, शांत हो जाए शायद, या बहुत बड़ा मूव आ जाए क्योंकि एक्सपायरी है। एट द मनी अगर आप स्ट्रैडल देख रहे हो तो स्ट्रैडल बहुत सस्ते हैं, तो अगर लोग बाय करेंगे और बहुत बड़ा मूव एक्सेप्ट करने के चक्कर में बड़ा मूव नहीं आया तो उसमें लॉस हो जाएगा, या काफ़ी सारे जन बड़ा मूव एक्सपेक्ट नहीं कर रहे क्योंकि एक्सपायरी है, और अगर फिर बड़ा मूव आ गया तो वो भी आ सकता है। तो बेस्ट केस यही होगा, कल का लो डिसाइडिंग होगा, शॉर्ट करना है तो उसके नीचे ही हम सोचेंगे, उसके पहले हम सोचने वाले नहीं है। लॉन्ग अगर किसी ने कर रखा है और फ्रेश करना चाहे तो कर सकते हैं, स्टॉप लॉस कल के लो के नीचे ही आपको रखना है। शॉर्ट फ्रेश यहाँ पर बनता नहीं है, हालांकि रेजिस्टेंस एरिया के आसपास है, six thousand, six thousand one hundred एक रेजिस्टेंस एरिया है बजाज फाइनेंस के लिए, लेकिन उतना स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस नहीं है जितना स्ट्रॉन्ग आपको सपोर्ट देखने को मिल रहा है। तो बेस्ट केस तो यही होगा। रिजल्ट के बाद अगर कोई ट्रेड लेना है, प्ले करना है तो आप कर सकते हो। 6200 के ऊपर अगर निकलेगा तो एक फ्रेश ब्रेकआउट होगा जो 6600 तक बजाज फाइनेंस को लेके जा सकता है। ब्रेकडाउन की अगर मैं बात करूँ, कल का लो अगर टूटता है तो एक अच्छा सपोर्ट इसको बजाज फाइनेंस को इन लेवल्स के आसपास 5880, 5900 के आसपास ही मिल जाना चाहिए। तो डाउन साइड रिस्क थोड़ी कम है, अप साइड थोड़ा आपको ज़्यादा होता हुआ देखने को मिल सकता है। अब बाकी रिजल्ट के ऊपर ही है, क्योंकि बैंक्स के रिजल्ट भी अच्छे आए हैं तो एनबीएफसी के रिजल्ट भी उम्मीद की जा रही है कि अच्छे आने चाहिए, और अगर अच्छे रिजल्ट आते हैं तो ये काउंटर थोड़ा ऊपर की बाजू आपको जाता हुआ देखने को मिल सकता है। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, मेजर ट्रेंड अभी भी डाउन साइड का है, तो मेजर ट्रेंड एक बार चेंज होने दीजिए तो मज़ा आएगा। मेजर ट्रेंड कब चेंज होएगा? जब वो 6500 के ऊपर की क्लोजिंग देगा। इस हाई के ऊपर जब ये क्लोजिंग देगा तब उसका मेजर ट्रेंड भी बाय साइड का हो जाएगा। तो अभी आप मेजर ट्रेंड के अगेंस्ट ट्रेड ले रहे हो तो स्ट्रिक्टली स्टॉप लॉसेस को फॉलो कीजिएगा। कल का लो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाने वाला है। धन्यवाद।